हाय फ्रेंड्स, सो आज हम लेकर आए हैं चैत्रांगण सीरीज़ का सेकेंड वीडियो। इसमें हम बनाएंगे पर्ल का फ़िश। सो आइए देखते हैं मटेरियल हमने क्या यूज़ किया है। हमने यहाँ पे लिया है पर्ल और रेड पर्ल, सीज़र और सुई और वायर। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब न किया हो तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर कर बेल आइकन को प्रेस करना न भूलिए, जिससे आपको मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेंगी। सो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो हम चार मोती लेंगे और उसे एंड में ले जाकर एक नॉट बांधेंगे। हमें एक अच्छे से टाइट नॉट बांधनी है। सो ये हम टाइट नॉट बांधेंगे और जो एक्स्ट्रा वायर है हम, हम उसको एक मोती में से निकाल कर फिर सीज़र की हेल्प से कट करेंगे। इसे हम एक मोती में से इस तरह निकालेंगे और फिर सीज़र की हेल्प से हम इसे कट करेंगे। अब हम यहाँ पे एक मोती में से सुई को बाहर निकालेंगे इस तरह से। अब हम यहाँ पे सात वाइट मोती और एक रेड मोती लेंगे और रेड मोती के एंड में जो एक वाइट मोती है उसमें से हम सुई को बाहर निकालेंगे इस तरह से, और वायर को हम अच्छे से टाइट रखेंगे। अब हम यहाँ पे चार वाइट मोती लेंगे और अब हम यहाँ पे काउंट करेंगे और सिक्स्थ और सेवेंथ जो ये दो मोती है इन दो मोतियों में से हम सुई को बाहर निकालेंगे। सो लास्ट से आप चार मोती ले सकते हैं या फिर स्टार्टिंग से सिक्स्थ और सेवेंथ मोती आप काउंट कर सकते हैं। अब हम नेक्स्ट यहाँ पे आठ मोती लेंगे और लास्ट के तीन मोती छोड़ के हम फोर्थ जो मोती है उसमें से सुई को बाहर निकालेंगे इस तरह से, ताकि एंड में एक चार मोतियों का राउंड तैयार हो जाए ऐसे। अब हम दो मोतियों में से सुई को बाहर निकालेंगे, एक ये पहला मोती और ये दूसरा मोती।
और अब हम यहाँ पे तीन वाइट मोती लेंगे और सेम उसी मोती में से हम सुई को बाहर निकालेंगे। इस तरह से। अब हम सुई को ऊपर के साइड लेके जाएंगे। हम एक मोती में से सुई को बाहर निकालेंगे। यहाँ ऊपर के मोती में से हमने सुई को बाहर निकाला है। अब हम यहाँ पे चार वाइट मोती और एक रेड मोती लेंगे और रेड मोती के बाद वाला जो वाइट मोती है उसमें से हम सुई को बाहर निकालेंगे इस तरह से। अब हम नेक्स्ट यहाँ पे दो वाइट मोती लेंगे और एक जो हमने राउंड बनाया था उसके टॉप मोस्ट मोती में से हम सुई को बाहर निकालेंगे इस तरह से। हम यहाँ पे फ़िश के पीछे का पार्ट बना रहे हैं। सो हम यहाँ पे सेट करेंगे और नेक्स्ट हम अब पांच वाइट मोती और एक रेड मोती लेंगे। सेम वैसे ही पार्ट बनाएंगे जो हमने ऊपर बनाया था और इसके बाद हम चार मोती लेके इसे कंप्लीट करेंगे और जो सेंटर में चार मोतियों का सेट है उस मोती में हम ज्वाइन करेंगे। सो अब हम यहाँ पे आगे का पार्ट बनाएंगे। इसके लिए हम बारह वाइट मोती लेंगे और एक रेड मोती लेंगे और यहाँ पे हम रेड मोती के बाद में जो वाइट मोती है उसमें से हम सुई को बाहर निकालेंगे इस तरह से। और अब हम यहाँ पे एक वाइट मोती लेंगे और इसे अंदर तक लेके जाएंगे और यहाँ पे आप स्टार्टिंग से पीछे के साइड से आप सिक्स्थ और सेवन्थ मोती गिन सकते हैं। इन दो मोतियों में से हम सुई को बाहर निकालेंगे इस तरह से। सो ये हमारी फ़िश की दोनों फिन्स बन गई है। अब यहाँ पे हम सात वाइट मोती लेंगे और जो स्टार्टिंग में हमने चार मोतियों का सेट बनाया था उसके नीचे वाले मोती में से हम सुई को बाहर निकालेंगे। और अब हम यहाँ पे एक वाइट मोती लेंगे और जो सात मोती लिए थे उसके एंड के जो दो मोती हैं उन दो मोतियों में से हम सुई को बाहर निकालेंगे। सो यहाँ पे हम एंड के जो दोनों मोती हैं उन दोनों मोतियों में से सुई को बाहर निकालेंगे, जिससे हमारा चार मोतियों का सेट कंप्लीट होगा।
इस तरह से। अब हम फर्स्ट मोती का जो पहला मोती है वहाँ पे हम सुई को लेके जाएंगे। ये जो फर्स्ट राउंड का जो पहला मोती है अंदर के साइड, हम उसमें से सुई को बाहर निकालेंगे इस तरह से। अब हम यहाँ पे एक वाइट रेड और एक वाइट मोती लेंगे और सेम उसी मोती में से हम सुई को बाहर निकालेंगे। ये हम जो हमारी फ़िश है उसकी आईज़ बनाएंगे इस तरह से। सो अब हम यहाँ पे इसे सुई को अच्छे से सेट करेंगे। हम पूरे राउंड में से सुई को बाहर निकालेंगे। और सुई को ऊपर के साइड ले जाकर हम ऊपर एक नॉट बांधेंगे। ये जो फ़िश है हमारी रेडी है बनके। अब हमें बस एक नॉट बांधनी है। सो ये हमने फर्स्ट नॉट बांधी है और यहाँ पे हम एक और एक नॉट बांध के इसे फिनिश करेंगे। इस तरह से। और अब हम सीज़र की हेल्प से जो एक्स्ट्रा वायर है हम उसे काट देंगे। और अब हमारी जो फ़िश है वो रेडी है। सो आप इसे कैसे भी यूज़ कर सकते हैं, आप चैत्रांगण में इसे रख सकते हैं। सो अगर आपको ये पसंद आए तो please like share and subscribe my channel. Thank you so much.